उनचालीस वर्षीय महिला हैं और इनको हेल्थ का बहुत ज़्यादा इशू है। इनकी हथेली इन्होंने भेजी है और इसका एनालिसिस आज हम करेंगे। अगर हम प्रथम दृष्टि हथेली पर डालते हैं तो आप देखिए ये राहु के क्षेत्र में बहुत सारी गड़बड़ हो रही है। यहाँ पर एक राहु भगवान ने ज्वालामुखी का रूप ले लिया है। बहुत ख़तरनाक स्थिति बन गई है। पूरी लाइन काली हो गई है और पूरी जो स्किन है वो काली पड़ चुकी है। इसमें साक्षात राहु आपको बैठे हुए दिखाई देंगे। देखिए इनकी जो लक की लाइन है वो भी गड़बड़ हो गई है, हेल्थ की लाइन भी गड़बड़ हो गई है, माइंड पे बहुत ज़्यादा असर पड़ा हुआ है, पूरी माइंड लाइन काली है और पूरे हथेली में एक विस्फोट की स्थिति बनी हुई है। लेकिन एक बात अच्छी है कि इसमें जो इनका व्यक्तित्व है, प्रथम लाइन जो है मणिबंध की, वो अभी भी साफ़ सुथरी बनी है। और दूसरी जो धन की लाइन है, जो सुख की लाइन है, घर में जहाँ पर हम सुख या धन की या लक्ष्मी की उपस्थिति देखते हैं वो ठीक है। और विवाह की जो लाइन है ये पूरी तरह डैमेज हो गई है, इस प्रकार पूरा यव पड़ गया है। तो ये खतरनाक स्थिति में राहु देव ने इन जातक इन महिला को पहुंचा दिया है। जब इस प्रकार राहु एक्टिव हो जाते हैं किसी भी हथेली में, तो सबसे पहले नष्ट करते हैं वायु तत्व को, और जो स्किन होते हैं जिसके वो कारक होते हैं, क्योंकि राहु स्किन के भी कारक हैं और पूरी स्किन इस तरह डैमेज हो गई है। इनकी हथेली हम देखकर ये कह सकते हैं कि हाथ में ही नहीं, शरीर के अन्य भागों में भी जो त्वचा है वो गड़बड़ हो चुकी है। अब देखिए राहु यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और इनकी जो लाइफ लाइन है यहाँ तक ही आती है उनचालीस तक, और उनचालीस के बाद में ये बिल्कुल वीक पड़ रही है, एकदम गायब हो रही है। ये भी एक गंभीर स्थिति है। जब भी राहु इस प्रकार रूप ले लेते हैं तो आप देखिए ये वीनस, इनका जो शुक्र का पर्वत है, इधर भी आप देखिए यव बन गए हैं। यहाँ पर एक डेंजरस लाइन आ गई है और एक नहीं है, यहाँ पर भी है, यहाँ पे डॉट भी पड़ा है और ऐसी चार चार लाइनें। तो जीवन का जो सुख होता है, जो शारीरिक सुख होता है, निरोगी काया होती है, ये सब चीज़ें भी गड़बड़ हो रही है। हेल्थ लाइन में देखिए इतनी इतना बड़ा यव आ गया है जिसका मतलब विवरण करना कठिन हो गया है। मैं ऐसे लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि जब भी आपकी हथेली ऐसी बिगड़ जाए तो इतना लंबा इंतज़ार नहीं करना है। जब थोड़ा सा भी कालापन हो रहा है, कहीं आपको डिस्टर्बेंस दिख रहा है, योग्य गुरु के पास में जाइए, रेमेडी करिए। मंगल की तरफ देखिए, मंगल की तरफ भी यव पड़ गए हैं। इस प्रकार ये डेंजरस लाइन निकल गई है मंगल से, एक नहीं दो और ये तीन।
गुरु का पर्वत देखिए पूरा इस तरफ सरक गया है और यहाँ तक कि ऊपर की तरफ भी अगर हम देखें तो ये भी ऊपर की तरफ से भी डैमेज हो गया है। अब गुरु का पर्वत पूरा इस तरफ आ गया है, तो ये हेल्थ को ही नहीं, हमारे जो कामकाज है, जो हमारी मानसिकता है, उसको भी ये बुरी तरह प्रभावित करता है। इस प्रकार अगर मंगल की लाइन शनि के पास चली जा रही है तो शनि भी डिस्टर्ब हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर भी यव पड़ गया है और ये भी एक यव ही है, ये इनकी जो लक लाइन है ये भी डैमेज है। शनि के पर्वत पर तो बहुत सारा डैमेज है। अगर हम उंगली को देख रहे हैं ऊपर तक देखिए, यहाँ तक भी एक यव का यव की स्थिति बन गई है। पितृदोष इनको जम जम कर लगा हुआ है। सूर्य भी गड़बड़ है। पूरे हथेली के हर पर्वत पर एक बड़े बड़े यव के निशान हो गए हैं। अब देखिए इनकी स्थिति यहाँ भी गड़बड़ है, बुध की उंगली गड़बड़ है, लेकिन बुध का पर्वत अभी भी अच्छा जोर मार रहा है। तो ये मैं कह सकते हैं कि एक पर्वत तो बच गया है, बुध का पर्वत बच गया है। मैरिज लाइन यहाँ भी वीक है और मणिबंध पे तो मैंने बता ही दिया है। आउटर मंगल देखिए, जो इनका साहस है वो भी अभी कायम है, ये साफ़ सुथरा क्षेत्र है। चंद्रमा जो मन की स्थिति को बताता है, ये बुरी तरह इफेक्ट हो गया है। देखिए यहाँ पर भी काली लाइनें हैं और ये बड़े बड़े यव हैं। एक लाइन जो चंद्रमा से निकलकर केतु तक पहुँच गई है, तो ये लाइन युति बना रही है चंद्रमा की और केतु की। चंद्रमा और केतु की युति अगर बन जाती है तो ये सबसे पहले जातक जातिकाओं की जो मदर होती है उनको ये तंग करती है, ये मानसिक क्लेश देती है। व्यक्ति अपने आप में ही बहुत ज़्यादा सोचता है, क्योंकि चंद्रमा और केतु जब भी मिलेंगे तो एक विस्फोटक स्थिति को बना देते हैं। ये लाइन ने किया क्या है कि चंद्रमा का जो पूरा जो फॉर्मेशन होता है ये उठा हुआ होना चाहिए, ये भाग ये पूरा चपटा करके और केतु से बिल्कुल मिला दिया है। ये एक बहुत डेंजरस स्थिति बन गई है। अब देखिए यहाँ पर इनकी जो लक लाइन थी, लक लाइन हम हम हमारी हेल्थ को भी दिखाती है, हमारे धन को भी दिखाती है और हमारे वेलबींग को दिखाती है। इस प्रकार अगर इतना बड़ा यव बीचों बीच में पड़ गया है तो ये बहुत गंभीर स्थिति बन गई है। खैर मैं इनको एक रेमेडी दे रहा हूँ और कोशिश करूँगा कि अगर इन्होंने अच्छी तरह अच्छी तरीके से वो रेमेडी करी, थोड़ा लंबा ज़रूर चलेगी रेमेडी, तो ये राहु इनके ठीक हो जाएंगे। लेकिन ये बहुत ख़तरनाक स्थिति में पहुंच चुके हैं और बीच में जब भी बीच के भाग में जब भी इस प्रकार के यव पड़ जाएंगे, देखिए ये राहु का क्षेत्र है, इस प्रकार के यव पड़ जाएंगे, ये बहुत खतरनाक स्थिति को बना देंगे।
और इसमें हेल्थ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती, इफ़ेक्ट हो जाती है। मैं पूरी तरह के साथ दावे के साथ कह सकता हूँ कि हंड्रेड परसेंट राहु ने एक ज्वालामुखी का रूप ले लिया है। तो मैं इनको व्हाट्सएप करूँगा और आशा करूँगा कि मेरी दी हुई रेमेडी को ये फॉलो करें, जीवन भी बचेगा और आगे सौभाग्य भी प्राप्त होगा। थोड़ा सा ये डिले ज़रूर हो गई हैं, लेकिन काम बन जाएगा। जानकारी स्पष्ट हो, श्री गणेश करें। Palm Blog को सब्सक्राइब करिए।